UGC NET Hindi की परीक्षा बहुत करीब है, तो ऐसे में हर एक विद्यार्थी ये चाहता है कि उसकी तैयारियां और भी अच्छे तरीके से हों और इन्हीं तैयारियों को और उम्दा तरीके से और निखार लाने के लिए आज हम अपनी जो इकाई 5 की महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तरी आपके बीच में लेकर आए हैं ताकि आपकी तैयारियां और भी अच्छे से हो सकें। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सुभाष और आप देख रहे हैं hindi sahitya warta। तो चलिए आज हम बात करेंगे इकाई 5 हिंदी कविता से संबंधित जो महत्वपूर्ण प्रश्न हैं उनकी। यहाँ से आपको थोड़ा सा आइडिया हो जाएगा कि किस तरीके से प्रश्न पूछे जाते हैं और किस तरीके से प्रश्न बनने की संभावना रहती है जो हमारा हिंदी कविता वाला भाग है वहाँ से। तो चलिए बिना देर किए शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की। प्रश्न नंबर 1 है, देखिए, कथा की परीक्षा इतिहास की दृष्टि से नहीं काव्य की दृष्टि से होनी चाहिए, यह कथन किसका है? विकल्प हैं देखिए, राहुल सांकृत्यायन, आचार्य रामचंद्र शुक्ल, हजारी प्रसाद द्विवेदी या फिर विश्वनाथ त्रिपाठी। तो देखिए हर बार परीक्षा में इस तरीके से एक आपको कथन दिया जाता है और वो पूछा जाता है कि किसका है, है ना। और यहाँ पर मैंने ये कथन इसलिए रखा है क्योंकि ये हमारी जो इकाई 5 है उससे ही संबंधित है और ये किस रचना के लिए कहा गया है ये प्रश्न भी यहाँ पर स्वतः ही बनता है। तो ये वाली जो पंक्तियाँ कही गई हैं, सबसे पहले मैं आपको बता दूं, ये कही गई हैं जो पृथ्वीराज रासो है उसके लिए। तो पृथ्वीराज रासो के रचयिता कौन है? चंद्रबरदाई हैं। और पृथ्वीराज रासो से ही संबंधित अन्य जो प्रश्न बनते, देखिए शुक शुकी संवाद में ये लिखा गया है, ये किसने कहा है? ये हजारी प्रसाद द्विवेदी ने कहा है, ठीक है। और कौन इसको प्रमाणिक मानते हैं, कौन अप्रमाणिक मानते हैं, ये वाली चीज़ें हमने डिस्कस अच्छे तरीके से की हुई हैं जो हमारा यूनिट 2 है उसमें, वहाँ पर हमने इनको बहुत बेहतर तरीके से समझा है, ठीक है ना। अब हम देख लेते हैं कि ये वाली पंक्तियाँ जो है ये किसकी हैं। तो ये कही हैं विकल्प नंबर 3, देखिए हजारी प्रसाद द्विवेदी, विकल्प नंबर 3 इसका सही उत्तर होगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न हम देख लेते हैं। बालचंद विद्या वही भाषा, दुह नहीं लग गई दुज्जन हासा, पंक्ति किसकी है? तो देखिए ये वाली पंक्तियां भी बहुत महत्वपूर्ण पंक्तियां हैं, ये भी हमारे जो इकाई 5 हैं वहाँ से ली गई हैं, ठीक है। तो विकल्प में देखिए स्वयंभू, विद्यापति, जागनिक या फिर नरपति नाल्ह। तो ये वाली जो पंक्तियां हैं देखिए इसका जो सही उत्तर होगा विकल्प नंबर 2 विद्यापति। तो विद्यापति की ये पंक्तियां हैं और विद्यापति की जो रचना है देखिए कीर्तिलता, वहाँ से ये ली गई हैं। और कीर्तिलता किसके लिए उन्होंने लिखी थी? ये लिखी थी कीर्ति सिंह की वीरता का इसमें वर्णन किया था। जबकि अगर हम बात करें कीर्ति पताका की तो उसमें इन्होंने वर्णन किया है जो शिव सिंह की वीरता का इसमें वर्णन किया है इन्होंने। क्लियर है। तो विद्यापति की जो एक रचना हमारे पाठ्यक्रम में शामिल है देखिए वो है पदावली। तो पदावली के जो पहले के 20 पद हैं वो हमारे पाठ्यक्रम में शामिल हैं। और पदावली की जो भाषा है वो कौन सी है? वो है मैथिली। और इसी के लिए इनको क्या कहा जाता है? मैथिल कोकिल, क्योंकि इनकी प्रसिद्धि का आधार क्या है? विद्यापति ही, पदावली ही रहा है, ठीक है।
तो ये बहुत सारी चीज़ें हैं जो विद्यापति के संबंध में पूछी जाती हैं और शुक्ल ने कहा है कि आध्यात्मिक रंग के चश्मे आजकल बहुत सस्ते हो गए हैं, वो भी विद्यापति के लिए ही कहा है, ठीक है ना। तो ये थे विद्यापति के संबंध में जो प्रश्न बनते हैं और जो जिनके बनने की संभावना रहती है। आई होप आप लोगों के लिए इतना काफ़ी है और बहुत सारी चीज़ें यहाँ से आपकी क्लियर हो गई होंगी। नेक्स्ट है देखिए, हिंदी में कृष्ण गीत परंपरा का प्रवर्तक किसे माना जाता है? तो देखिए प्रश्न को हमने बिल्कुल सही तरीके से समझना है कि पूछा क्या गया है। हिंदी में पूछा गया है, हिंदी में कृष्ण गीत परंपरा का प्रवर्तक। तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा विकल्प नंबर एक, विद्यापति ही। तो विद्यापति ने से ही हम क्या मानते हैं कि कृष्ण गीत परंपरा का प्रवर्तन हुआ है। सूरदास भी है, मीरा भी है विकल्प में, लेकिन सही उत्तर क्या है? विद्यापति होगा। क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है देखिए, हिंदी भक्ति काव्य का प्रथम क्रांतिकारी पुरस्कर्ता कबीर को किसने माना है? तो ये वाली भी एक पंक्ति ही है, ये एक कथन ही है। यहाँ पर मैंने इसको थोड़ा सा घुमा के पूछा है कि हिंदी भक्ति काव्य का प्रथम क्रांतिकारी पुरस्कर्ता कबीर को किसने माना है, या इस तरीके से भी प्रश्न पूछा जा सकता है कि हिंदी भक्ति काव्य का प्रथम क्रांतिकारी पुरस्कर्ता कबीर ही है। ठीक है, यह पंक्तियां किसकी हैं? तो ये एक ही चीज़ है। विकल्प है देखिए, आचार्य शुक्ल, हजारी प्रसाद द्विवेदी, रामविलास शर्मा या फिर बच्चन सिंह। तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा विकल्प नंबर चार, बच्चन सिंह। तो बच्चन सिंह ने कहा था किसके लिए? कबीर के लिए, है ना। मैं हर बार अपनी वीडियो में, हर एक लेक्चर में यही कहता हूँ कि कबीर, तुलसी, सूर, जायसी, इनसे प्रश्न बनने की संभावना हमेशा ही रहती है। ठीक है, और इनके बारे में विद्वान क्या कहते हैं ये भी पूछा जाता है। तो यहाँ पर बच्चन सिंह का कथन पूछा गया था। ठीक है, नेक्स्ट है देखिए, खुसरो के संबंध में असत्य कथन कौन सा है? तो अमीर खुसरो के बारे में हमने पूरा का पूरा लेक्चर एक तैयार किया हुआ है, आप उसको भी हमारी प्लेलिस्ट में जाकर चेक कर सकते हैं। खुसरो ने हिंदी खड़ी बोली की नींव रखी, बिल्कुल सही बात है कि खड़ी बोली हिंदी की जो नींव रखी है वो खुसरो ने ही रखी है, इसीलिए इनको तूतीय हिंद या हिंदुस्तान का तोता कहा जाता है और ये उपाधि इन्होंने स्वयं ली थी। खुसरो रीतिकाल के महानतम कवि और शायर थे। तो ये वाला विकल्प क्या है? बिल्कुल गलत है। खुसरो रीतिकाल में नहीं बल्कि इससे पहले के कवि या शायर हुए हैं और इनका जो समय है देखिए वो है बारह सौ तिरपन के आसपास। ठीक है ना। खुसरो अरबी, फारसी और हिंदी के प्रकांड विद्वान थे, तो ये बात बिल्कुल सत्य है। खुसरो को ख्याति पहेलियाँ और मुकरियाँ से मिली है, ये भी सही है। तो इसलिए इसका जो सही उत्तर होगा देखिए विकल्प नंबर दो, खुसरो रीतिकाल के महानतम कवि और शायर थे। तो खुसरो का जो वास्तविक नाम है ये भी पूछा जाता है कि पूरा नाम क्या था इनका, है ना। तो आप वो भी मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। अगला प्रश्न है देखिए, नागमती प्रतीक है। तो देखिए जो नागमती है ये हिंदी साहित्य की जो अनुपम निधि माना जाता है, जो पद्मावत का नागमती वियोग खंड है उसको। तो यहाँ पर नागमती के बारे में पूछा गया है, जो क्या है एक पात्र है पद्मावत की।
जो मलिक मोहम्मद जायसी द्वारा रचा गया था, है ना। पद्मावत कब लिखा गया था? 1540 में, ठीक है, मलिक मोहम्मद जायसी के द्वारा। और ये जो इनका काव्य है देखिए पद्मावत, ये पूरा का पूरा क्या है? महाकाव्य है और ये प्रतीकात्मक महाकाव्य है, प्रतीक हैं इसके जो पात्र हैं किसी न किसी चीज़ के, ठीक है। तो यहाँ पर प्रश्न है देखिए नागमती, तो नागमती जो प्रतीक है देखिए विकल्प हैं सात्विक बुद्धि, सांसारिक बुद्धि, हृदय या फिर आत्मा। तो इस वाले प्रश्न का जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा विकल्प नंबर दो, सांसारिक बुद्धि। जो नागमती है देखिए वो क्या है? सांसारिक बुद्धि की प्रतीक है। अगर हम सात्विक बुद्धि की बात करें तो जो सात्विक बुद्धि की प्रतीक हैं वो है पद्मावती, है ना। हृदय किसको माना गया है, किसका प्रतीक है? यह है आपका सिंहल, सिंहल जो है हृदय का प्रतीक है। और आत्मा, तो आत्मा है रतन सेन, ठीक है ना। तो इसके अलावा जो अन्य पात्र हैं वो भी ना किसी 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 न किसी चीज़ के प्रतीक हैं, उनके बारे में भी हमें थोड़ी सी जानकारी होनी चाहिए, ठीक है ना। तो सुआ जो हीरामन तोता है उसके बारे में भी कई बार पूछा जाता है, तो वो है आपका गुरु का प्रतीक, ठीक है। तो ये थे नागमती के संबंध में प्रश्न। अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, अग्रदास किसके शिष्य बने? तो विकल्प हैं देखिए नाभादास, कीलहदास, अनंतानंद या फिर कृष्णदास पहारी। तो अग्रदास किसके शिष्य बने? देखिए साधारण सा प्रश्न पूछा गया है, टू द पॉइंट, है ना, सीधा प्रश्न। तो अग्रदास जो शिष्य थे देखिए ये थे कृष्णदास पहारी के। तो दो लोग थे ये, दूसरा कौन था इनके साथ? कीलहदास, है ना। तो कृष्णदास पहारी के दो शिष्य हुए, एक हैं आपके अग्रदास, दूसरे हैं आपका कीलहदास, ठीक है। इस वाले प्रश्न का जो उत्तर होगा देखिए वो होगा विकल्प नंबर चार, कृष्णदास पहारी, ठीक है। जबकि जो नाभादास थे वो कौन थे? वो अग्रदास के शिष्य थे। क्लियर है। अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, टोडरमल की मृत्यु पर किसने यह दोहा लिखा था? चार गांव को ठाकुरों मन को महामदीप, कली काल में अथय टोडरदीप। तो देखिए टोडरमल के मृत्यु पर लिखा था ये चीज़। विकल्प में देखिए सूरदास, तुलसीदास, जायसी या फिर कबीर। तो इस वाले प्रश्न का जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा विकल्प नंबर दो, तुलसीदास। तो तुलसीदास ने टोडरमल की मृत्यु पर यह दोहा कहा था, ठीक है। अगला प्रश्न है देखिए प्रश्न नंबर नौ, बिहारी सतसई के दोहों की संख्या 719 है, किंतु किस विद्वान ने इन दोहों की संख्या 713 मानी है? विकल्प हैं रत्नाकर, पदम सिंह शर्मा, शुक्ल या फिर आनंदीलाल शर्मा। तो इस वाले प्रश्न का जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा विकल्प नंबर एक, जगन्नाथ दास रत्नाकर। तो उन्होंने माना है कि जो बिहारी सतसई है उसमें कितने दोहे हैं? 713, जबकि वास्तविकता में कितने हैं? 719 हैं।
जगन्नाथ दास रत्नाकर ने बिहारी सतसई के ऊपर एक टीका लिखी है, तो वो किस शीर्षक से लिखी है ये आप भी मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, प्रश्न नंबर दस, अति सूधो स्नेह को मार्गु है जहाँ नेकु सयानप बांक नाही, पंक्ति किसकी है? तो देखिए ये वाली जो पंक्तियाँ पूछी गई हैं आपका जो रीतिकालीन कवि हैं, है ना, उनसे संबंधित हैं और किसकी हैं ये विकल्प हैं देखिए बोधा, घनानंद, आलम या फिर ठाकुर। तो सही जो उत्तर होगा इसका वो होगा घनानंद। तो बहुत महत्वपूर्ण पंक्तियां हैं ये, कई बार परीक्षा में पूछी जा, जाती हैं और पूछी गई हैं। ठीक है, हो सकता है कि इस बार परीक्षा में पूछी पूछ ली जाए, तो इनको भी याद रखना बहुत ज़रूरी है। जो हमारे रीतिकालीन कवि हैं, प्रमुख प्रमुख कवियों की रचनाओं के बारे में हमें जानकारी होनी चाहिए और उनकी जो पंक्तियां हैं उसके बारे में भी पता होना ज़रूरी है। तो सही उत्तर है घनानंद, विकल्प नंबर दो। नेक्स्ट है, आधुनिक युग का तुलसी किसे स्वीकार किया जाता है? साधारण प्रश्न ये है। तो आधुनिक युग का जो तुलसी कहा जाता है, देखिए ये कहा जाता है मैथिली शरण गुप्त जी को। ठीक है ना। अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, मैथिली शरण गुप्त के काव्य ग्रंथों को क्रमानुसार रखें। साकेत, भारत भारती, विष्णुप्रिया या फिर पंचवटी। तो देखिए साकेत कब लिखा गया था? ये लिखा था 1931 में। भारत भारती ये लिखा था 1912 में, विष्णुप्रिया उन्नीस सौ सत्तावन, जबकि पंचवटी 1925। तो सही जो उत्तर होना चाहिए वो आपका विकल्प नंबर तीन होगा। देखिए भारत भारती 1912, पंचवटी 1925, साकेत 1931, विष्णुप्रिया उन्नीस सौ सत्तावन। तो मैथिली शरण गुप्त के जो ये काव्य ग्रंथ हैं बहुत महत्वपूर्ण हैं और अक्सर इनको पूछा जाता है। ठीक है, और क्रम वाइज इनको आप याद रख सकते हैं क्योंकि ये बहुत बार पूछे जाते हैं। चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, सुमेलित करने के लिए है। देखिए जो उपनाम हैं इनके, जो हमारे कवि हुए हैं उनके जो उपनाम हैं उनसे सुमेलित करना है। रसा है, देखिए रसा, कलाधर, जकी या फिर अब्र। तो रसा जो उपनाम है देखिए ये किसका है? यह है भारतेंदु हरिश्चंद्र जी का। तो ए के साथ देखिए विकल्प नंबर तीन जहां पर है वो बिल्कुल सही होगा। दूसरा है आपका कलाधर, तो कलाधर के नाम से लिखते थे आपके जयशंकर प्रसाद। जकी ये कहा जाता है जगन्नाथ दास रत्नाकर को। अब्र जो है बद्रीनारायण चौधरी प्रेमघन का नाम है। ठीक है, तो विकल्प नंबर तीन इसका क्या होगा? बिल्कुल सही उत्तर होगा। चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं। छायावाद उस राष्ट्रीय जागरण की अभिव्यक्ति है जो एक ओर पुरानी रूढ़ियों से मुक्ति चाहता था और दूसरी ओर विदेशी पराधीनता से। यह कथन किसका है? तो देखिए छायावाद के संबंध में विद्वानों ने कथन कहे हुए हैं और ये भी बहुत महत्वपूर्ण है, कई बार परीक्षा में इनको भी पूछा जाता है। ठीक है, तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा विकल्प नंबर एक, डॉक्टर नामवर सिंह। तो इन्होंने कहा था छायावाद क्या है? राष्ट्रीय जागरण की अभिव्यक्ति है जो एक और पुरानी रूढ़ियों से मुक्ति चाहता है और दूसरी ओर विदेशी पराधीनता से मुक्ति चाहता था। ठीक है, तो डॉक्टर नामवर सिंह इसका सही उत्तर होगा। छायावाद के संबंध में देखिए डॉक्टर नगेंद्र की भी पंक्ति कई बार पूछ ली जाती है, स्थूल के प्रति सूक्ष्म का विद्रोह, तो ये डॉक्टर नगेंद्र ने कहा था। ठीक है, तो इस वाले प्रश्न का उत्तर क्या होगा यहाँ पर? डॉक्टर नामवर सिंह। नेक्स्ट प्रश्न हम देख लेते हैं। झंझा झकोर गर्जन है, बिजली है नीरद माला, पाकर इस शून्य हृदय सबने आ डेरा डाला। प्रस्तुत पंक्तियां प्रसाद की किस काव्य रचना में हैं? आंसू, कामायनी, लहर या फिर झरना। तो ये वाली जो पंक्तियां ली गई हैं प्रसाद की जो रचना है देखिए आंसू, उससे ये ली गई हैं। तो जयशंकर प्रसाद की जितनी सी जितनी भी रचनाएं हैं उनको भी कई बार क्रमानुसार पूछा जाता है या फिर उनकी जो प्रमुख पंक्तियां हैं वो दी वो पूछी जाती हैं। और इसके साथ ही साथ जयशंकर प्रसाद की जो अन्य विधाएं हमारे पाठ्यक्रम में शामिल हैं देखिए उनके बारे में भी पूछा जाता है। ना इनके जो नाटक हैं, तीन नाटक हमारे पाठ्यक्रम में शामिल है, इनके बारे में भी हमने पूरा डिस्कशन किया हुआ है। दो इनके जो नाटक आपका चंद्रगुप्त और स्कंदगुप्त वो हमने डिस्कस कर लिए हैं। अगर आपने वो भी अभी तक नहीं देखे हैं तो आप प्लेलिस्ट में जाकर इकाई आठ जो हिंदी नाटक वाला हमारा यूनिट है उसको भी चेक कर सकते हैं। फिलहाल दोस्तों आज के इस प्रश्नोत्तरी में इतने ही प्रश्न थे। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को subscribe करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फिर मिलेंगे अगले पंद्रह प्रश्नों के साथ, तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। जय हिंद, जय भारत।